मेरे प्यारे देशवास्यों देव भूमी उत्राखन की कुछ माताओं और बहनों ने जो पत्र मुझे लिखे हैं वो भावुक कर देने वाले हैं उन्होंने अपने बेटे को अपने भाई को खूब सारा आशिरवात दिया है उन्होंने लिखा है कि उन्होंने कभी कलपना भी नहीं की थी कि हमारी सांसकुरुदिक धरोहर रा भोजपत्र उनकी आजिविका का साधन बन सकता है आप सोच रहे होंगे कि या पूरा माजरा है क्या साथियों तो मुझे ये पत्र लिखे हैं चमोली जिले की नीती माना कि महिला उने ये वो महिला हैं जिन्होंने पिछले साल अक्तूबर में मुझे भोजपत्र पर एक अनूठी कलाकृती भेंट की थी ये उपहार पाकर मैं भी बहुत अभीबूत हो गया आखिर हमारे हां प्राचीन कार्थ से हमारे शास्त्र और ग्रंत इनी भोजपत्रों प इस भोजपत्र से बेहद ही सुन्दर सुन्दर कलाकृतिया और सुम्रती चीन बना रही हैं माना गाव की यात्रा के दवरान मैंने उनके इस यूनिक प्रयास की सरहना की थी मैंने देवभूमी आनेवाले परियाटकों से अपील की थी को यात्रा के दोरान जादा से जादा लोकल प्रोडक्स खरीदें इसका वहाँ बहुत असर हुआ है आज बोज पत्र के उत्पादों को यहां आने वाले तिर्थियात्री काफी पसंद कर रहे हैं और इसे अच्छे दामों पर खरीद भी रहे हैं बोज पत्र की प्राचिन विरासत उत्राखन की महलाओं के जीवन में खुशाली के नए-नए रंग भर रही है मुझे जानकर भी खुशी हुई है कि बोज पत्र से नए-ने प्रोडक्ट बनाने के लिए राज सरकार महलाओं को ट्रेनिंग भी दे रही है राज सरकार ने भोज पत्र की दुरलब पजातियों को समरक्षित करने के लिए भी अभ्यान शुरू किया है जिन खेत्रों को कभी देश का आखरी छोर माना गया था उन्हें अब देश का प्रथम गाउं मानकर विकास हो रहा है ये प्रयास अपनी परंपरा और संस्कृति को संजोने के साथ आर्थिक तरक्र का भी जर्या बन रहा है मेरे पहरे देश भाच्चियों मन की बात में मुझसे इस बार काफी संक्या में ऐसे पत्र भी मिले हैं जो मन को बहुत ही संतोस देते हैं ये चिठी उन मुस्लिम महिलाओं ने लिखी हैं जो हाल ही में हज यात्रा करके आई हैं उनकी यात्रा कई माईनों में बहुत खास है ये वो मैलाएं हैं जिनोंने हच की यात्रा बिना किसी पुरुष सहयोगी या महरम के बिना पुरी किये और ये संख्या 150 नहीं बलकि 4000 से जादा है या एक बड़ा बडलाव है पहले मुस्लिम मैलाओं को बिना महरम हच करने की इजाज़त नहीं थी मैं मन की बात के माध्यम से सौधी अरब सरकार का भी रदय से आभार व्यक्त करता हूँ बिना महरम हच पर जा रही मैलाओं के लिए खास तौर पर विमेन कोडिनेटर्स नियुक्ति की गई थी साथियों बीते कुछ वर्सों में हज पॉलिस में जो बड़लाओं किये गए हैं उनकी भरपूर सराना हो रही है हमारी मुस्लिम माताओं और बहनों ने इस बारे में मुझे काफी कुछ लिखा है अब ज्यादा से ज्यादा लोगों को हज पर जाने का मौका मिल रहा है हज यात्रा से लोटे लोगों ने विशेश कर हमारी माताओं बहनों ने चिठ्थी लिख कर जो आशिरवाद दिया है वो अपने आप में बहुत प्रह रख है अब जादा लोगों कर दो आशिए